Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ गोभी के पराठे। ठंड का मौसम आ जाए और गोभी के पराठे ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गोभी के पराठे बनाने की रेसिपी। मैं आज गोभी के पराठे बहुत ही अलग तरीके से और एकदम आसान तरीके से बता रही हूँ। तो चलिए देखते हैं इसकी वीडियो। मैंने यहाँ पे लगभग 500 ग्राम गोभी लिया है। उसे अच्छे तरीके से पानी से वॉश करके ये बड़े वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे हम। और हमें अच्छे तरीके से ग्रेट करने के बाद इसे दोनों हाथों से दबाते हुए इसे सारा पानी निकाल लेंगे। अब मैं इसमें लगभग दो से तीन चार कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ। आधा चम्मच अदरक, अदरक भी मैंने घस कर रख लिया है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच ये सौंफ, और आप जीरा भी डाल सकते हैं इसमें। अब मैं एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और कुछ कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया डालने से इसका स्वाद एकदम ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें आधा चम्मच हींग डालेंगे। अब हम इस मिश्रण को अच्छे तरीके से मिला के रख लेंगे और आटा गूंदने के लिए आटा निकालेंगे। हमें अच्छे तरीके से इसे मिला के रखना है और हम इसमें नमक जो है एकदम जब पराठा बनाएंगे तब ऐड करेंगे, वरना नमक अगर पहले डाल दीजिएगा तो इसमें और पानी छोड़ने लगेगा। अब हम अपना आटा गूंद कर रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ पे आटा गूंद कर रेडी कर लिया है। अब हम पराठा बनाएंगे तो इसलिए मैं एक चम्मच इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। अब हम एक बड़ी सी लोई लेंगे, उसे दोनों अंगूठों से दबाते हुए उसे बीच में हम कटोरी का शेप देंगे, जिसमें हम अपने मिश्रण को स्टफ़ करेंगे। हमें किनारों को दबाते हुए उसे थोड़ा सा हल्का बड़ा करेंगे। अब हम इसमें तीन से चार चम्मच मिश्रण को स्टफ़ करेंगे। हमें अच्छे से मिश्रण को रखना है, ना इसमें कम रखिएगा ना ही बहुत ज़्यादा। अब हम इसे हल्का दबाते हुए प्रेस करते हुए मिश्रण को अंदर स्टफ़ करेंगे। अब हम इसे गोल गोल घुमाते हुए इसका मुंह बंद कर देंगे और एक इसकी जो ऊपर वाली एक्सेस आटा है वो निकाल देंगे। इसे हम हल्का राउंड शेप देंगे और अच्छे तरीके से एक लोई बना लेंगे। इसे हम हल्का प्रेस करते हुए अपना पराठा बनाएंगे। अब देखिए हम हाथों से उसे थोड़ा हल्का हल्का दबा देंगे, जिससे जो पराठा जो है वो फटेगा नहीं। अब हम बेलन से हल्का प्रेस करते हुए जो इसे एक राउंड शेप देंगे। हमें बहुत ज़ोर से बेलन को दबाना नहीं है, वरना जो पराठे जो है वो फटने लगेंगे हमारे। देखिए एकदम इसे हल्के हाथों से दबाते हुए इसे राउंड शेप देंगे।
इसके ऊपर हम थोड़ा आटा डस्ट कर लेंगे जिससे ये बेलन में चिपकेगा नहीं और एक परफेक्ट पराठा बन जाएगा। देखिए अब हमारा पराठा जो है वो बनकर रेडी है। अब हम इसे तवे पर सेकेंगे। मैंने यहाँ पे तवे पहले से गर्म करने के लिए रख दिया था। अब हम एक साइड इसे तवे पे रखेंगे। अब हम दूसरी तरफ इसे पलट देंगे। मैं यहाँ पे सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं या फिर घी में पराठे सेकेंगे तो वो और भी टेस्टी लगेंगे। इसे हम हल्का तेल डालते हुए दोनों तरफ से अच्छे तरीके से सेक लेंगे। सेम प्रोसेस से हम अपना सारा पराठा जो है वो अच्छे तरीके से सेक लेंगे। मैंने यहाँ पे दूसरा पराठा भी सेक लिया है। देखिए अब हमारा gobhi ka Paratha जो है वो बनकर रेडी है। इसे आप सॉस के साथ हो या फिर हरी चटनी के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो इसे एक बार घर में ज़रूर बनाएं और मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। Thank you.